Buggy और Shanks के फादर कौन है? क्या Shanks और Buggy Blood Related है? इस थ्योरी पे मैं बात करूँ तो Shanks और Buggy Blood Related नहीं है, क्योंकि जिस तरह Shanks की पर्सनालिटी है वो अच्छे से जानता है Buggy किस टाइप का पर्सन है, जिसे सिर्फ ट्रेजर चाहिए और कुछ नहीं। और अगर Shanks Buggy का ब्रदर होता तो Shanks उसे किसी ना किसी वे में जरूर प्रोटेक्ट करता, चाहे Buggy उसे कितना भी कभी भी हेट करता। पर Shanks को बाद में Buggy के बारे में बहुत कम कुछ पता है, जैसे Buggy इम्पेल डाउन में कैप्चर था ये Shanks को पता नहीं है, ना ही Buggy को Shanks के बारे में आगे कुछ पता है। करंट टाइम में दोनों कहीं से सेम भी नहीं देखते, जिससे मुझे लगता है ये दोनों Blood Related नहीं है और ये थ्योरी गलत है। गोल्डी रॉजर ने Shanks और Buggy को अपने शिप में क्यों लाया, जिस समय उनकी एज शायद एक साल होगी? रॉजर के क्रू में सबके पास मॉन्स्टर लेवल की स्ट्रेंथ है, रेली, क्रॉकर्स, इन दो छोटे बच्चों को वो अपने शिप में फिर क्यों लाए? इसका रीजन है गॉड वैली इंसिडेंट। Shanks और Buggy की एज करंट टाइम में 39 ईयर्स और गॉड वैली इंसिडेंट्स अभी के टाइम से 38 ईयर्स पहले हुआ था, जहां रॉक डिजाबैक वर्ल्ड नोबल्स और उनके स्लैब सबको स्लॉटर कर देना चाहता था, जो कि गॉड वैली में थे, जो ना ही रॉजर ऐसा चाहता था ना ही गार्प। ये एक मेजर रीजन हो सकती है गार्प रॉजर को मरीन होने के बाद भी क्यों हेट नहीं करता, क्योंकि उसने उसके साथ बहुत लोगों का जान बचाया था। और बाद में रॉजर और गार्प के एफर्ट से वो रॉक डिजाबैक को डिफीट कर दिए, बट फाइट एंड से पहले रॉक डिजाबैक कुछ सेलेस्टियल ड्रैगन को मारने में मैनेज हुआ, जिसके बाद रॉजर ने उस सेलेस्टियल ड्रैगन के सन को अपने साथ रख लिया, क्योंकि रॉजर ये जानता था वर्ल्ड के पीपल भी सेलेस्टियल ड्रैगन को उतना ही हेट करते हैं जितना सेलेस्टियल ड्रैगन वर्ल्ड के पीपल को करते हैं। वो सेलेस्टियल ड्रैगन Buggy ही था। मूवी स्टैम्प्ड में ये रिवील की गई थी कि Buggy की original hair colour blonde hair है, वो अपने हेयर को ब्लू रखता है ताकि कोई उसे वर्ल्ड नोबल यानी सेलेस्टियल ड्रैगन ना समझे, जिससे वो दूसरे पायरेट्स की टारगेट ना बन सके। Shanks की बात करें तो उसकी स्ट्रॉन्गेस्ट हाकी के कारण मुझे लगता है वो रॉक डिजाबैक का सन था, जिसे रॉजर ने अपने शिप में प्लेस इसलिए दिया था क्योंकि वर्ल्ड गवर्नमेंट रॉक डिजाबैक के सन को कैसे भी मार देती, जिसका इस क्राइम में कोई भी रोल नहीं था। जैसे मरीन रॉजर के डेथ के बाद उसके वाइफ और चाइल्ड को मारने की कोशिश भी किए थे। रॉक डिजाबैक अपने टाइम के स्ट्रॉन्गेस्ट पायरेट में था। Spoiler for One Piece film Red, जहां Shanks की हाकी के बारे में और भी बताया गया, जिससे एडमिरल भी हैंडल नहीं कर पाते, कीजरो भी नहीं। अब आप सोच सकते हो तो Shanks फाइव एल्डर से मिलने चला गया कैसे, योंको होने के बाद भी, ऐसा क्यों? अब इससे लगेगा कि ऐसा तभी हो सकता है जब Shanks सेलेस्टियल ड्रैगन हो या स्पाई हो जो कि वर्ल्ड गवर्नमेंट के लिए काम कर रहा हो। फाइव एल्डर्स Shanks को रिस्पेक्ट करते हैं क्योंकि Shanks उस टाइप का पर्सन ही है जो वर्ल्ड के पावर को बैलेंस को डिस्टर्ब कर दे बिना किसी रीजन के। Shanks कोई भी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन बात करके सॉल्व करता है। मरीन फोर्ड आर्क अच्छे एग्जाम्पल है, उसके कारण डेथ वार्क रुक गई थी, नहीं तो उससे वर्ल्ड गवर्नमेंट को भी बहुत लॉस होती। और फाइव एल्डर्स भी ये मानते हैं कि Shanks को एंगर का हैंडल करना बहुत मुश्किल है उनके लिए भी, और ये रीजन है कि एल्डर्स उसका रिस्पेक्ट करते हैं। ये थोड़ी रिलेटेड वीडियो आपको कैसे लगी प्लीज़ comment बॉक्स में अपना जेन्युइन थॉट जरूर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सब्सक्राइब नहीं किया हो तो करने का सब्सक्राइब।